नमस्कार दोस्तों, welcome to study with Neelam. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हम 12 और 13 जनवरी 2021 के सभी best top current affairs question with point to point section complete करेंगे। चलिए तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर फटाफट। पहला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया गया? तो राइट आंसर होगा हमारा 12 जनवरी को। प्रतिवर्ष 12 जनवरी को स्वामी विवेकानंद के जयंती पर हम मनाते हैं राष्ट्रीय युवा दिवस, नेशनल यूथ डे। और इस बार की इसकी थीम क्या रही है? तो 2021 में राष्ट्रीय युवा दिवस की थीम है channelising youth power for nation buildings. Okay, तो ये थीम याद रखिएगा। और ये कौन सी जयंती थी इनकी? तो ये थी इनकी 150, ओके, 158 जयंती थी, बर्थ एनिवर्सरी थी 158। कब हुआ था इनका जन्म? तो इनका जन्म हुआ था 12 जनवरी 1863 को। कब हुआ था? 1863 को इसका जन्म हुआ था। पहली बार जो राष्ट्रीय यूथ दिवस है, ठीक है, राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया गया था? तो 1985 से इसे मनाना प्रारंभ किया गया था। ओके, तो ये तो था इस डे से इम्पोर्टेंट। अब कुछ ऐसे पॉइंट है जो आपको याद रखना है, स्वामी विवेकानंद से जुड़े हुए क्वेश्चन आते ही आते हैं। पहला आपको याद रखना है, अठारह सौ तिरानवे में अमेरिका के शिकागो में विश्व धर्म सम्मेलन का आयोजन किया गया था, जिसमें भारत की तरफ से कि विश्व को संबोधित किया था किसने? स्वामी विवेकानंद ने। ओके, तो ये बहुत ही प्रसिद्ध भाषण है इनका, जिसमें इन्होंने अमेरिकी जो नागरिक थे उन्हें क्या कहकर संबोधित किया था? मेरे प्यारे अमेरिकी भाइयों बहनों। ओके, फिर एक और इम्पोर्टेंट डे याद रखिए, 1 मई अठारह सौ संतानवे, अठारह सौ संतानवे। ओके, तो संतानवे में क्या हुआ था? 1897 में इन्होंने किया था किसकी स्थापना? रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। ओके, रामकृष्ण मिशन। और फिर इसके जस्ट एक साल बाद, मतलब अठारह सौ अंठानवे में इन्होंने तमिलनाडु में स्थापना की थी बेलूर मठ की। ओके, बेलूर मठ की स्थापना तमिलनाडु में की थी। तो ये सभी डेट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आते हैं, याद रखिएगा। और ये तो था हमारा national youth day. World youth day कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 12 अगस्त को। डेट सेम है, मंथ चेंज हो जाता है। कब मनाते हैं? 12 अगस्त को। ओके, तो ये भी आप याद रखेंगे। और जनवरी में अभी तक हमने जितने इंपॉर्टेंट डे मनाए हैं, तो 1 जनवरी को हमने मनाया था डीआरडीओ की स्थापना दिवस। डीआरडीओ का कौन सा स्थापना दिवस मना रहे हैं? 63वां। ओके, 2021 में। और 4 जनवरी को ब्रेल लिपि दिवस मनाया गया। 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया गया। 10 जनवरी को क्या मनाया गया?
विश्व हिंदी दिवस मनाया गया और 12 जनवरी को नेशनल यूथ डे मनाया गया। ओके, तो ये सभी इंपॉर्टेंट डे थे, याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, 2021 के गणतंत्र दिवस परेड में भारत के मुख्य अतिथि निम्न में से कौन हो सकते हैं? देखिए, इससे पहले हमने पढ़ा था कि भाई ब्रिटेन के जो प्रधानमंत्री हैं कौन, बोरिस जॉनसन, वो आएंगे, लेकिन ड्यू टू कोरोना वायरस जो नया स्ट्रेन आया है वहां पर क्या हो गया, दोबारा लॉकडाउन लग गया, बड़े स्तर पर लोगों को इस बीमारी से खतरा उत्पन्न होता जा रहा है, बहुत तेजी से फैल रहा है। ओके, इसलिए इन्होंने अपनी यात्रा कैंसिल कर दी। तो अब क्या संभावना जताई जा रही है कि जो सूरीनाम के राष्ट्रपति हैं चंद्रिका प्रसाद संतोखी, ये हो सकते हैं हमारे गणतंत्र दिवस 2021 परेड के मुख्य अतिथि। ओके, तो इन्हें आप याद रखेंगे। अब इनसे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखिए। ये किस देश के राष्ट्रपति हैं? सूरीनाम के। ओके, जो हमारा सोलहवां प्रवासी भारतीय दिवस मनाया गया है कब? 2021 में, अभी 9 जनवरी को मनाया सोलहवां प्रवासी भारतीय दिवस। उसके मुख्य अतिथि भी कौन थे? तो उसके मुख्य अतिथि भी थे चंद्रिका प्रसाद संतोखी। और ये पहले भारतीय मूल के ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने यहाँ सूरीनाम की संसद में संस्कृत भाषा में क्या ली थी? शपथ ली थी। तो इनसे आप इनको याद रखेंगे। ओके, हम मैप में देखते हैं सूरीनाम को। तो दक्षिण अमेरिकी देश है सूरीनाम। ओके, कैपिटल क्या है? परामारिबो। करेंसी है सूरीनामी डॉलर और प्रेसिडेंट है यहाँ के चंद्रिका प्रसाद संतोखी। लोकेशन याद रखिएगा, दक्षिण अमेरिका के उत्तर में स्थित है सूरीनाम। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में समाचारों में चर्चा में रहा किस देश ने जीरो सड़कें, जीरो कारें, जीरो कार्बन उत्सर्जन वाले शहरों को लॉन्च करने की घोषणा की? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा सऊदी अरब। सऊदी अरब के सुल्तान मोहम्मद सलमान के द्वारा यह घोषणा की गई है कि सऊदी अरब में इको सिटी बनाई जाएगी और उस इको सिटी में जीरो सड़कें होंगी, जीरो कारें होंगी, जीरो कार्बन एमिशन होगा। ओके, तो इसके तहत क्या होगा, 170 किलोमीटर लंबे प्रस्तावित शहर का निर्माण किया जाएगा। ओके, 170 किलोमीटर लंबा होगा ये शहर और इसको नाम क्या दिया गया, इस इको सिटी को क्या नाम दिया गया, तो नाम याद रखना द लाइन. क्या नाम है? The line. ओके, इस शहर का नाम होगा। इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित ट्रांसपोर्ट होगा, पब्लिक ट्रांसपोर्ट होगा। पाँच पाँच मिनट की दूरी पर आपको मेडिकल फैसिलिटी मिलेगी, आपको स्कूल फैसिलिटी मिलेगी, जो भी आपकी डेली नीड्स होंगी वो सभी क्या होंगी, बिल्कुल करीब करीब आपको प्राप्त होंगी। तो इस तरीके की सिटी बनाई जाएगी कहाँ पर? सऊदी अरब में। ओके, तो चलिए मैप में देख लेते हैं हम सऊदी अरब को। ये रहा मैप में सऊदी अरब। कैपिटल क्या है इसकी? रियाद है। और रियाद में ही किसका आयोजन हुआ था वर्ष 2021 में, सॉरी 2020 में कौन सी जी ट्वेंटी सम्मेलन का यहाँ पर आयोजन किया गया था। ओके, तो ये भी आप याद रखेंगे। कहाँ पर? रियाद, सऊदी अरब में। ओके, और इसके साथ ही आप याद रखेंगे सऊदी अरब ये क्या बना है, यहाँ पर हुआ था आपके पहले उसका आयोजन, जो थर्मल पावर प्लांट है उसका आयोजन यहाँ पर किया गया था। ओके, इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हम यहाँ देखते हैं। सऊदी अरब की कैपिटल क्या है? रियाद है। करेंसी है सऊदी रियाल। किंग कौन है? तो किंग है सलमान ऑफ सऊदी अरब। और नवंबर 2020 में जी ट्वेंटी जो सम्मेलन है उसकी बैठक हुई थी सऊदी अरब में। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिए, जी ट्वेंटी सम्मेलन की बैठकें पूछी जाती हैं। सेना प्रमुख गए थे हमारे, कौन है सेना प्रमुख? एम एम नरवणे। तो वो सऊदी अरब और यूएई की दोनों की यात्रा पर गए थे। यहाँ पर सऊदी अरब के द्वारा इन्हें गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया था। किसको? एम एम नरवणे को। और पहली बार हमारे सेना प्रमुख गए थे सऊदी अरब की यात्रा पर। ओके, 2021 से सऊदी अरब फार्मूला वन रेस की मेजबानी भी करेगा। सऊदी अरब फार्मूला वन रेस के विजेता कौन थे 2020 में? तो इसके विजेता थे मैक्स वेस्टरप्पन। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में चेरी ब्लॉसम माओ महोत्सव का आयोजन निम्न में से किस राज्य में किया गया? तो राइट आंसर होगा मणिपुर में। ओके, देखिए चेरी ब्लॉसम अंतरराष्ट्रीय जो फिल्म फेस्टिवल है वो मेघालय में होता है, तो उसे दो, 2020 में रद्द कर दिया गया था। किसकी वजह से? कोविड नाइन्टीन की वजह से। और जो चेरी ब्लॉसम माओ महोत्सव है ये कहाँ आयोजित होता है? मणिपुर में इसको आयोजित किया जाता है। ओके, तो कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा। और मणिपुर में ये आयोजित किया गया, तो आप इस तरीके से देख सकते हैं, ये है चेरी ब्लॉसम, इस तरीके के फूलों का त्यौहार होता है ये। मणिपुर को देखते हैं मैप में, तो ये रहा मैप में मणिपुर। ओके, राजधानी क्या है? इम्फाल है। राज्यपाल हैं नजमा हेपतुल्ला, मुख्यमंत्री हैं एन वीरेंद्र सिंह। ओके, पेलो, पोलो जो गेम है इसका उद्गम कहाँ से माना जाता है? तो ये मणिपुर से ही माना जाता है। और यहाँ पर लोकटक जो झील है मणिपुर की, इसमें है लोकटक झील पर काबुल लमजाओ तैरता हुआ नेशनल पार्क भारत का पहला, तो ये भी आप याद रखेंगे। Okay, plant health clinic Manipur सरकार के द्वारा लॉन्च किए गए थे। संघाई महोत्सव और लाई हरोबा महोत्सव ये कहाँ होते हैं? मणिपुर में आयोजित किए जाते हैं। मणिपुर के काले चावल को जीआई टैग मिला है 2020 में। ओके, और मणिपुर के फेइंग गांव को देश का पहला कार्बन पॉजिटिव गांव का टैग दिया गया है। काबुल जम लमजाओ नेशनल पार्क, ये तैरता हुआ नेशनल पार्क कहाँ मिलेगा आपको? मणिपुर में। और याद रखिएगा अभी हमारे गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा नवंबर 2020 में, ओके, मणिपुर में ही किसका उद्घाटन किया गया है? थोबल बांध, थोबल बांध का उद्घाटन किया गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखना, थोबल बांध मणिपुर में। और थोबल जो ये मणिपुर का जिला है, यहीं पर इसी थोबल जिले में एक पुलिस थाना है। ओके, क्या नाम है? नोकपोक सेकमई थाना, ठीक है, जिसे बेस्ट पुलिस थानों की श्रेणी में शामिल किया गया है 2020 में। और एम पेंशन मोबाइल एप्लीकेशन जो है ये भी लॉन्च की गई थी किसके द्वारा? मणिपुर सरकार के द्वारा। और आपको याद रखना है ज्ञानेंद्रो निगोबाम का नाम, ये हैं हॉकी इंडिया के अध्यक्ष, कहाँ से हैं? मणिपुर से। और थांग धाम दिवाली सिंह का नाम याद रखिए, इन्हें दिया गया है जापान का ऑर्डर ऑफ राइजिंग सन सम्मान। ओके, तो ये इतने पॉइंट आपको मणिपुर से याद रखना है। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में ढाका मैराथन 2021 में भारतीय जिगमेट डोलमा ने कौन सा स्थान हासिल किया है? तो इस मैराथन में जो जिगमेट डोलमा है इन्होंने स्थान हासिल करा है चौथा। कहाँ से हैं ये जिगमेट डोलमा? तो याद रखिएगा ये हैं लद्दाख से। किस यूनियन टेरिटरी से हैं ये? लद्दाख यूनियन टेरिटरी से हैं, ठीक है। नाम इंपॉर्टेंट है, नाम याद रखना है आपको इनका। ओके, ढाका मैराथन मतलब कहाँ पर आयोजित हुई? बांग्लादेश में। ओके, इनको मिला है चौथा स्थान। तो पहले स्थान पर कौन रहे? तो वुमेन्स कैटेगरी में पहले स्थान पर केन्या की थी कौन? तो केन्या की थी Angela Jim Asande. Angela Jim Asande किस देश की थी? केन्या की। किसमें? वुमेन कैटेगरी में। और मेन कैटेगरी में कौन रहा फर्स्ट पोजीशन पर? तो फर्स्ट स्थान पर रहे हैं यहाँ पर मोरक्को के हिचेम लकोई, मोरक्को के हिचेम लकोई। ओके, तो उन्हें भी आप याद रखेंगे। ओके, और जो ये हैं जिगमेट डोलमा, ये लद्दाख में पुलिस डिपार्टमेंट में क्या है? लद्दाख में एसपीओ की पोस्ट पर है। ओके, तो इन्हें भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, हाल ही में नील शिहान का निधन हो गया, वह किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो राइट आंसर होगा लेखक और पत्रकार थे। ओके, तो ये नील शिहान जो है इनका हाल ही में निधन हो गया। पुलित्जर पुरस्कार के विजेता रहे हैं नील शिहान। ओके, 1962 से 66 के मध्य जो वियतनाम युद्ध हुआ था, 62 से 66 के मध्य, उस वियतनाम युद्ध में इन्होंने United Press and International Times के लिए पत्रकारिता की थी। 1989 में इन्होंने अ ब्राइट शाइनिंग लाई और जॉन पॉल वॉन और अमेरिका, अमेरिका इन वियतनाम युद्ध, इन बुक्स के लिए इन्होंने जीता था क्या आपका पुलित्जर पुरस्कार और नेशनल बुक अवार्ड भी इन्हें दिया गया था। तो आप इन्हें याद रखेंगे किसको? नील शिहान, इनका निधन हो गया है। अदर ऑप्शंस को देख लेते हैं। खगोल भौतिकविद, ये भी इंपॉर्टेंट नाम याद रखिएगा। प्रसिद्ध खगोल भौतिकविद थे कौन? शशि कुमार मधुसूदन। शशि कुमार मधुसूदन, इनका भी निधन हो गया है और ये पद्म भूषण विजेता हैं। ओके, पद्म भूषण विजेता कौन? आपके शशि कुमार मधुसूदन। क्या थे? खगोल भौतिकविद थे। और तेलुगु पत्रकार, तेलुगु पत्रकार थे तुर्लापति कुटुंब राव। ठीक है, तुर्लापति कुटुंब राव ये पत्रकार थे, तेलुगु पत्रकार, इनका भी हाल ही में निधन हो गया और ये पद्मश्री विजेता थे। ओके, पद्मश्री विजेता, तो इन सभी को आप याद रखेंगे। और गुजरात के पूर्व मुख्यमंत्री जो थे इनका निधन हुआ तो कौन से? माधव सोलंकी थे, जो चार बार गुजरात के कांग्रेस पार्टी से मुख्यमंत्री रह चुके थे सबसे लंबे समय तक। तो इन्हें भी सभी को आपको याद रखना है। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में निम्न में से किसने सैनिकों के लिए हिमतापक या हीरिंग डिवाइस बुखारी को बनाया है? ठीक है, तो ये क्या करता है, टेम्परेचर को मेंटेन करता है। हीट में रहने पर उन जो आर्मी वाले सैनिक हैं उन्हें क्या होता है, मतलब ज़्यादा ठंडी से बचाता है। ओके, किसने डेवलप किया है? तो ये राइट आंसर होगा यहाँ पर डीआरडीओ के द्वारा इसे डेवलप किया गया है। ओके, किसने डेवलप किया है? डीआरडीओ ने इसे डेवलप किया है, तो ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, बुखारी है, इसी तरीके से कोल्ड क्रीम वगैरह बनाई गई है जो क्या होगा, सैनिकों को हेल्प करेगी ज़्यादा कूल जो प्लेस होता है उसमें रहने पर। ओके, उन्हें दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि देखिए लद्दाख, सियाचिन, जम्मू कश्मीर के कुछ ऐसे एरिया होते हैं जहां पर सैनिकों को बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है। तो ये डेवलप किसने किया है? डीआरडीओ के द्वारा। तो यहाँ देख लेते हैं हम डीआरडीओ को फुल फॉर्म क्या होगा, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। इसके चेयरमैन कौन है? जी सतीश रेड्डी है, जिनका कार्यकाल दो वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया। स्थापना कब हुई थी डीआरडीओ की? एक जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन को। नासा की स्थापना, जो अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी है नासा, ठीक है, इसकी स्थापना भी कब हुई थी? उन्नीस सौ अट्ठावन में। मुख्यालय आपको डीआरडीओ का मिलेगा कहाँ पर? नई दिल्ली में। साइंटिस्ट ऑफ द ईयर पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया? नासा, इसके डीआरडीओ के द्वारा हेमंत कुमार को। और स्वदेशी एयर ड्रॉप्ड कंटेनर सहायक वन, सहायक एनजी को किसने लॉन्च किया? डीआरडीओ ने ही लॉन्च किया था। ओके, सहायक एनजी। तो ये सारे पॉइंट आप डीआरडीओ से याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में निम्न में से किस राज्य सरकार के द्वारा भ्रमण सारथी योजना प्रारंभ की गई है? तो भ्रमण सारथी ये योजना प्रारंभ की गई है असम सरकार के द्वारा। इसमें जो नए वर्ष का, आप इसे असम के जो मुख्यमंत्री उन्होंने कहा है कि महिला और बुजुर्गों को नए वर्ष का सरकार की तरफ से तोहफा है, जो महिला और बुजुर्ग हैं उन्हें इस भ्रमण सारथी बस योजना में क्या होगा, फ्री में और मुफ्त में बस योजना सेवा प्राप्त होगी। मतलब वो फ्री में सफर करेंगे, उन्हें किसी तरीके का कोई किराया नहीं देना पड़ेगा। किसने शुरू की? असम सरकार ने। तो यहाँ मैप में असम देख लेते हैं, ये रहा मैप में असम। कैपिटल क्या है भाई इसकी? तो कैपिटल है इसकी क्या? दिसपुर। ओके, और चीफ जस्टिस कौन है असम हाई कोर्ट के? अजय लांबा। मुख्यमंत्री हैं सर्बानंद सोनोवाल, राज्यपाल हैं जगदीप धनखड़। ओके, अदर पॉइंट देखते हैं हम असम से जुड़े हुए। तो असम की पहली महिला ट्रांसजेंडर कौन थी? सविता विधान बरुआ थी। असम के स्पोर्ट एम्बेसडर हिमा दास हैं। असम की पर्यटन ब्रांड एम्बेसडर प्रियंका चोपड़ा हैं। कामाख्या देवी मंदिर जो है असम में, यहाँ पर लगता है अंबुबाची मेला, लेकिन कोविड नाइन्टीन की वजह से 2020 में से रद्द कर दिया गया। असम में देश का सबसे लंबा नदी रोपवे ब्रह्मपुत्र नदी पर बनाया गया, इसकी लंबाई कितनी है? 1.8 किलोमीटर। अरुणोदय योजना असम सरकार द्वारा लाई गई थी। पोबा रिजर्व फॉरेस्ट को सेंचुरी में कन्वर्ट किया जा रहा है और देहिंग पटकई जो सेंचुरी थी इसे नेशनल पार्क बनाया जा रहा है असम में। दोनों इंपॉर्टेंट है, याद रखना। नामेरी, मानस, औरंग, डिब्रू सैखोवा, ये सभी नेशनल पार्क मिलेंगे आपको असम में। ठीक है, असम सरकार के द्वारा मैत्री योजना प्रारंभ की गई थी। असम की तेजपुर लीची को जीआई टैग मिला है दो में असम के सर्वाधिक लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहे तरुण गोगोई का निधन हो गया है। असम की एकमात्र महिला मुख्यमंत्री थी सैयदा अनवरा, इनका भी 2020 में निधन हो गया। पूर्वोत्तर भारत के पहले गाय अस्पताल का उद्घाटन असम के डिब्रूगढ़ में किया गया। मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक हब असम में स्थापित किया जा रहा है। पेंशनरों के लिए कृतज्ञता पोर्टल असम सरकार ने लॉन्च किया था। असम सरकार ने स्वयं योजना को पुनः लॉन्च किया। स्वयं का फुल फॉर्म क्या था? Swami Vivekananda youth empowerment. Okay, Swami Vivekananda Assam youth empowerment योजना। Kaziranga, Nameri, Dibru Saikhowa national park, Manas national park और orang नेशनल पार्क, ये सभी मिलेंगे आपको असम में। ओके, और काजीरंगा नेशनल पार्क क्यों प्रसिद्ध है? एक सींग वाला गेंडा पाया जाता है असम में। सोनाई रूपाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और आमचांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये आपको मिलेंगी असम में। और ये एनटीपीसी जो Railway के एग्जाम चल रहे हैं उसमें ये क्वेश्चन आ चुके हैं, इसलिए यहाँ इंक्लूड कर दिए गए, याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट, अगर आप Studywithneelam चैनल पर पहली बार आए तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे हमारी सभी वीडियो के notification आपको सबसे पहले प्राप्त हो। ऑल पर क्लिक कीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, और लाइक ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए जिससे हमें सपोर्ट मिले आपका। शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। आपके जो भी कोई स्टडी रिलेटेड ग्रुप हैं उसमें इसे ज़रूर शेयर करें। आप हमें इन सभी मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर, Social media प्लेटफॉर्म पर फॉलो कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, चलिए तो बढ़ते हैं हम पॉइंट टू पॉइंट सेक्शन की तरफ। पहला पॉइंट है, हाल ही में हंगरी के, हंगरी की अग्नेस केलेटी ने अपना सौवां जन्मदिन मनाया। यह सबसे अधिक उम्र तक जीवित रहने वाली ओलंपिक चैंपियन है। तो ये किस खेल से संबंधित थी? 35 साल की उम्र में ओलंपिक जिम्नास्ट पदक, क्या थी ये? जिम्नास्टिक खेलती थी, ठीक है। जिम्नास्ट पदक जीतने वाली अग्नेस केलेटी पहली महिला थी जिन्होंने 35 वर्ष की उम्र में जीता था ओलंपिक पदक। ओके, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय लुजैन स्विट्जरलैंड में, अध्यक्ष है थॉमस बर्ग। 2021 के समर ओलंपिक जापान के टोक्यो में होंगे। होना तो वैसे 2020 में चाहिए था, लेकिन कोविड नाइन्टीन की वजह से इन्हें रद्द कर दिया गया था। ओके, कहाँ होंगे? टोक्यो में, जापान में होंगे। 2022 के विंटर ओलंपिक बीजिंग में होंगे। 2024 के समर ओलंपिक पेरिस फ्रांस में होंगे। 2026 के विंटर ओलंपिक इटली में होंगे। 2028 के summer Olympic Los Angeles USA में होंगे। तो ये है आपके पास पूरे 8 सालों का ब्यौरा, इसे याद रखिएगा क्योंकि आगामी प्रतियोगिताओं से क्वेश्चन आते हैं। हाल ही में आरबीआई ने महाराष्ट्र के उस्मानाबाद में स्थित वसंतदादा नगरी सहकारी बैंक के लाइसेंस को रद्द कर दिया है। देखो, आरबीआई तेजी से जो सहकारी बैंक है महाराष्ट्र के, यहाँ पर क्या हो रहा है, इनमें मिसमैनेजमेंट हो रहा है, आरबीआई के रूल्स को फॉलो नहीं किया जा रहा है। तो आरबीआई ने अभी तक 3 से 4 जो सहकारी बैंक है महाराष्ट्र के, उनके लाइसेंस को रद्द कर दिया है। जैसे ये तो हमने देख लिया वसंतदादा नगरी सहकारी बैंक, इसके बाद कोल्हापुर में स्थित है सुभद्रा लोकल बैंक को बैंकिंग अनियमितता के कारण इसके लाइसेंस को रद्द कर दिया था, और महाराष्ट्र के ही कराड़ जनता सहकारी बैंक के लाइसेंस को भी रद्द कर दिया था। ओके, आरबीआई ने राजस्थान की राजधानी जयपुर में ऑटोमेटिक बैंक प्रोसेसिंग सेंटर की स्थापना की। ट्विटर पर 10 लाख फॉलोअर्स पार करने वाला दुनिया का पहला केंद्रीय बैंक आरबीआई बना है। आरबीआई ने इनोवेशन हब के पहले अध्यक्ष के रूप में के गोपाल कृष्णन को नियुक्त किया था। आरबीआई ने चेक से धोखाधड़ी को रोकने के लिए पॉजिटिव पे सुविधा को लॉन्च किया। कोविड 19 से तनावग्रस्त संपत्तियों के निपटान के लिए केवी कामत समिति का गठन किया गया था। हाल ही में डॉक्टर हर्षवर्धन ने, ने अनुसंधान, ठीक है, अनुसंधान के लिए जल वितरण किया, ठीक है, जलावतरण किया किसका? सागर अन्वेषिका का। क्या है ये? तो ये एक वेसल है जो क्या करेगी, हिंद महासागर में रिसर्च करेगी, एक्सप्लोर करेगी हिंद महासागर को। तो इसका निर्माण किसने किया सागर अन्वेषिका का? कोलकाता स्थित टीटागढ़ वेगन द्वारा इसका निर्माण किया गया है। ओके, चेन्नई बंदरगाह से इसे लॉन्च किया गया था सागर अन्वेषिका को। यह भारत का दूसरा बड़ा कंटेनर बंदरगाह है। कौन सा? चेन्नई बंदरगाह। ओके, पहला कौन सा है? तो मुंबई महाराष्ट्र का नवो सेवा बंदरगाह है। हाल ही में हुरून इंडिया ने, हुरून ने टॉप 500 निजी कंपनियों की लिस्ट जारी की, जिसमें शीर्ष स्थान किसका है? एप्पल का है। कितने बिलियन है? 2100 बिलियन डॉलर इसकी संपत्ति है। माइक्रोसॉफ्ट दूसरे स्थान पर, अमेजॉन तीसरे, अल्फाबेट चौथे स्थान पर और फेसबुक पांचवें स्थान पर है, जबकि अलीबाबा सातवें नंबर पर है, टेस्ला इसमें नौवां स्थान पर है और वीज़ा जो कंपनी है वो दसवें स्थान पर है। ICRA national credit rating agency ने वित्तीय वर्ष 2021-22 में भारत की जीडीपी वृद्धि दर प्लस 10.1% रहने का अनुमान व्यक्त किया, जबकि 2020-21 के लिए माइनस एट सेवन पॉइंट एट परसेंट रहने का अनुमान लगाया था। इकरा का हेडक्वार्टर आपको मिलेगा गुड़गांव में और इसके वर्तमान में डायरेक्टर हैं अरुण दुग्गल। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। सड़क सुरक्षा सप्ताह कब से कब तक मनाया गया? 1 से 17 जनवरी तक मनाया जा रहा है। इसकी थीम क्या है? Save yourself to save your family. Himachal Pradesh की शुभ्रा शर्मा को युवा वैज्ञानिक पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है, हिमालयन ग्लेशियर के जलवायु परिवर्तन को समझने में उनके योगदान के लिए। ओके, याद रखना। डॉक्टर अमित केसरवानी ने doctor APJ Abdul Kalam scientist of the year award 2021 से सम्मानित किया गया है। रामेश्वर हिंदी पत्रकारिता पुरस्कार 2020 से रविश रंजन शुक्ला, ठीक है, जो एनडीटीवी इंडिया के पत्रकार है रविश कुमार, ठीक है, उनको सम्मानित किया गया है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा कोयला क्षेत्र के लिए सिंगल विंडो क्लियरेंस सिस्टम को प्रारंभ किया गया। इसके अंतर्गत कोयला खदानों के सुचारू संचालन के लिए ऑनलाइन परमिशन सिस्टम प्रारंभ किया गया है। कोयला खान और कोयला खनन और संसदीय मामलों के मंत्री कौन है भाई? तो प्रहलाद जोशी हैं। कहाँ है इनका लोकसभा क्षेत्र? धारवाड़ कर्नाटक से है। इक्यावनवे भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में फोकस देश कौन सा होगा जो गोवा में आयोजित किया जा रहा है 16 जनवरी से 24 जनवरी तक। ओके, याद रखना। तो ये इक्यावनवा इसमें फोकस देश होगा जापान। फोकस देश का मतलब ये होता है कि सबसे ज़्यादा फिल्में किस देश की दिखाई जाएंगी, तो जापान की इसमें सबसे ज़्यादा फिल्मों का प्रसारण किया जाएगा। ओके, हाल ही में आरबीआई ने पेमेंट्स इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड योजना के प्रबंधन के लिए एक सलाहकार परिषद का गठन आरबीआई के डिप्टी गवर्नर बीपी कानूनगो की अध्यक्षता में किया गया है। ओके, और इसके तीन ये तो हैं ही आरबीआई के डिप्टी गवर्नर वर्तमान में बीपी कानूनगो, एक हैं एम राजेश्वर, ठीक है, एम राजेश्वर राव, एम के जैन, ओके, इन्हें आप याद रखेंगे, और माइकल देव महापात्रा। ये कौन हो गए चारों? आरबीआई के डिप्टी गवर्नर। और गवर्नर कौन है 25वें क्रम के? शक्तिकांत दास हैं। हाल ही में ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक के द्वारा बिंदु सागर सफाई परियोजना प्रारंभ की गई है। इसके तहत 70 लाख रुपए की लागत से इसकी सफाई की जाएगी। ओके, दिल्ली बीजेपी अध्यक्ष आदेश गुप्ता के द्वारा मोदी इंडिया कॉलिंग 2021, ये कॉफी टेबल बुक है एक, ओके, इसे लॉन्च किया गया है। इसमें प्रधानमंत्री मोदी की 107 देशों की विदेश यात्रा और विपक्षीय द्विपक्षीय यात्राओं की सैकड़ों तस्वीरों का संकलन किया गया है। द्विपक्षीय है यहाँ पर, विपक्षी नहीं होगा। ओके, और इसे कलेक्शन किसने किया था? तो विजय जॉली हैं, भाजपा के वरिष्ठ नेता हैं, उन्होंने किया है इसका कलेक्शन। महाराष्ट्र के ठाणे में एक सार्वजनिक शौचालय में महिलाओं के लिए पीरियड रूम के स्थापित किया गया है। ओके, तो ये भी आप याद रखेंगे। कल का आपसे प्रश्न पूछा गया था, हाल ही में दुनिया की पहली double stack long haul container train कहां से कहां तक चलाई गई? तो ये है हरियाणा के न्यू रिवाड़ी से राजस्थान के अजमेर के न्यू किशनगढ़ मदार तक चलाई गई है। ओके, और ये भारत ये कारनामा करने वाला विश्व का पहला देश है। ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे। आज का आपका क्वेश्चन है, हाल ही में समाचारों में चर्चा में रही श्री विजय एयरलाइंस निम्न में से किस देश की एयरलाइन कंपनी? ये ऑनलाइन नहीं होगा, प्लीज़ आप लोग इसे करेक्ट कर लें, एयरलाइन होगा ये। ओके, चलिए देखते हैं आप लोग कितना इसका आंसर करते हैं। Okay friends, thanks for watching and take care.